Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये क्लास फोर का इंग्लिश बुक है, चैप्टर सेवन है और इस चैप्टर का नाम है the missile man. A P J Abdul Kalam, उनको हम लोग मिसाइल मैन के नाम से जानते हैं। वे हमारे देश के पहले ऐसे वैज्ञानिक थे जिन्होंने हमारे देश को सुपर पावर बनाया। तो उन्हीं से संबंधित ये चैप्टर दिया हुआ है, तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। A P J Abdul Kalam was born on 15 October 1931 at Rameswaram in Tamil Nadu. A P J Abdul Kalam का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को तमिलनाडु के रामेश्वरम में हुआ था। His full name was Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam. उनका पूरा नाम अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम था। His father Jainulabdeen was a boat owner and Imam of a local mosque. उनके पिता जैनुलाब्दीन एक बोट के मालिक थे तथा स्थानीय मस्जिद का इमाम थे। He learned honesty and self discipline from his father. उसने ईमानदारी और स्व अनुशासन अपने पिता से सीखा था। His mother Ashiamma was a housewife. उसकी माँ आसियामा एक गृहिणी थी। He learned kindness and faith in godness from mother. उसने अपनी माँ से दयालुता और भगवान पर विश्वास करने के लिए सीखा था। He was the youngest of four brothers and one sister. वह अपने चार भाई और एक बहन में से सबसे छोटा था। He listened the story of the Ramayana and the life history of prophet at bed time. वह रात में सोने के समय रामायण की कहानी और पैगंबर के बीती हुई कहानी को सुनता था। At an early age he sold newspapers to supplement his family's income. बहुत कम उम्र में वह अपने परिवार की आय बढ़ाने के लिए अखबार बेचता था। यहाँ पे यह पिक्चर दिखाया गया है ए पी जे अब्दुल कलाम के बचपन का, जब वे अखबार बेचा करते थे। तो उन्होंने इस प्रकार का मेहनत करके अपने परिवार का इनकम बढ़ाने का प्रयास किए थे। One day when Kalam was in his fifth standard, a new teacher came to his class. एक दिन जब कलाम पांचवें क्लास में पढ़ता था, उस समय एक नया टीचर उसके क्लास में आया। Kalam used to wear a topi which marked his as a. Kalam अपने मुस्लिम धर्म के अनुसार टोपी पहनता था। मुस्लिम लोगों का जो टोपी होता है वही पहना करता था। He always sat in the front row with his Hindu friend who wore the sacred thread. वह क्लास में अपने हिंदू मित्रों के साथ प्रथम पंक्ति में बैठता था, जो पवित्र धागा बांधे रहते थे।
The teacher could not digest a Hindu sitting with a Muslim. शिक्षक को यह बात हजम नहीं हुआ कि हिंदू बच्चों के साथ एक मुस्लिम बच्चा बैठे। Kalam was asked to sit on the back bench. Kalam को पीछे बेंच में बैठने के लिए कह दिया। Both friends felt very sad. दोनों दोस्तों को काफ़ी बुरा लगा। After school they went home and told their parents about the incident. School के बाद वे घर आए और सारी घटना को अपने मम्मी पापा को बता दिए। Their parents met the teacher and told him not to spread such feeling in children. उनके माता-पिता उस टीचर से मिले और बोले कि इस तरह की भावनाएँ बच्चों में न फैलाएँ। Since childhood Kalam had love and respect for all religions. Kalam बचपन से ही सभी धर्मों को आदर और सम्मान देते थे। Kalam is known for his simple life style. Kalam अपने साधारण जीवन शैली के लिए जाने जाते हैं। He never owned a television. उनके पास कभी भी अपना टेलीविज़न नहीं हुआ। Books were his best company. किताबें उनके सबसे अच्छे साथी थे। He enjoyed writing Tamil poetry and playing the veena. उन्हें तमिल कविताएँ लिखने में तथा वीणा बजाने में बहुत आनंद आता था। He was a vegetarian. वे एक शाकाहारी व्यक्ति थे। He used to get up early and sleep late at night to work more. वे सुबह जल्दी उठ जाते थे और रात में देर तक काम करते और देर से सोते थे। His dream was to be a fighter pilot. उनका सपना था कि वह एक फाइटर पायलट बने। It was not fulfilled that time. उस समय यह पूरा नहीं हो सका। He was placed ninth in the qualifiers and there were only eight position in the Indian Air Force. उनका श्रेणी नौवां स्थान आया था और भारतीय एयरफोर्स में सिर्फ आठ स्थान ही थे। After completing his study, Doctor Kalam started his career as a scientist in 1960. पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने 1960 में अपनी आजीविका एक वैज्ञानिक के रूप में शुरू किया। He designed a small helicopter for the Indian Army. उन्होंने भारतीय फौज के लिए एक छोटा हेलीकॉप्टर डिजाइन किया। Later on he took up the responsibility of development Agni and Prithvi missiles. बाद में उन्होंने अग्नि और पृथ्वी नामक मिसाइल बनाने की जिम्मेदारी ले लिया। His success in this field made him the missile man of India. इस क्षेत्र की सफलता ने उसे भारत का मिसाइल मैन बना दिया। The Pokhran two nuclear test were carried under him in 1998. Pokhran two परमाणु बम का परीक्षण उसने उन्नीस सौ अंठानवे में किया था।
It made India a nuclear power country on the map of the world. यह परीक्षण भारत को दुनिया के मानचित्र में एक परमाणु शक्ति वाला देश बना दिया। He was recipient of several awards. उन्होंने अनेकों पुरस्कार प्राप्त किए। He got India's highest civilian honour the Bharat Ratna in 1997. उन्होंने उन्नीस सौ संतानवे में भारत के सबसे सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार भारत रत्न प्राप्त किया। Doctor Kalam was elected the eleventh president of India in 2002. Doctor Kalam 2002 में भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में चुने गए। He was the first scientist and the first bachelor to occupy Rashtrapati Bhavan. वे भारत के प्रथम वैज्ञानिक और अविवाहित राष्ट्रपति थे जो राष्ट्रपति भवन की शोभा बढ़ा रहे थे। During his term as president, he was affectionately known as the people's president. उनके कार्यकाल के दौरान स्नेहपूर्वक लोग उन्हें पीपुल प्रेसिडेंट के रूप में जानते थे। After serving a term of five years, he returned to his civilian life. पाँच साल देश की सेवा करने के बाद फिर वे अपने साधारण जीवन में लौट आए। He wrote several books. उन्होंने अनेकों किताबें लिखी। He became a visiting professor of several institutions and universities. वे अनेक प्रशिक्षण केंद्र और विश्वविद्यालय के अतिथि प्राध्यापक थे। Doctor Kalam felt comfortable in the company of young people. Doctor Kalam अपने युवा समूह के साथ सहज महसूस करते थे। He particularly liked high school students. खासतौर पे उन्हें हाई स्कूल के बच्चे बहुत पसंद थे। He wanted to share his experiences with them. वे उनके साथ अपना अनुभव बांटना चाहते थे। He wanted to prepare them to work for the country. वे उन लोगों को देश के लिए कार्य करे, उन्हें ऐसी तैयारी कराना चाहते थे। He wanted to make India a developed nation by the year 2020. वे चाहते थे कि भारत 2020 तक एक विकसित राष्ट्र बन जाए। He drew an action plan to make India a super power. उन्होंने भारत को सुपर पावर बनाने के लिए एक योजना भी बनाए थे। On 27 July 2015, Doctor Kalam travel to Shillong to deliver a lecture. 27 जुलाई 2015 को डॉक्टर कलाम लेक्चर देने के लिए शिलोंग गए हुए थे।
He collapsed only after five minutes into his lecture. मात्र पाँच मिनट लेक्चर देने के बाद वे अचानक से गिर पड़े। He was rushed to nearby hospital. तुरंत ही उन्हें नज़दीकी अस्पताल में पहुंचाया गया। The doctor confirmed that he had breathed his last. Doctor ने पुष्टि कर बताया कि वे अपना अंतिम सांस ले चुके हैं। He departed but left his footprints on the sand of time. वे हमें छोड़कर चले गए, परंतु अपने पद चिन्हों को समय की रेत में छोड़ गए। India can be a developed nation if Indians follow his footprints. Bharat एक विकसित देश बन सकता है यदि सभी भारतवासी उनके पद चिन्हों पर चले। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। सबसे पहले यहाँ पे न्यू वर्ड्स दिया हुआ है, जिसे आप लोग पढ़कर याद कर लें एक बार कम से कम। और इसमें क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पे इसका क्वेश्चन दिया हुआ है, इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर टू जहाँ पे choose the correct options choose करने के लिए कहा गया है, तो मैं आपको इसका आंसर यहीं पे बतला देता हूँ। Doctor Kalam enjoyed playing the, तो यहाँ पे क्या होगा, डॉक्टर कलाम किस चीज़ को बजाने में आनंद लेते थे, तो वीणा हो जाएगा, वे वीणा बजाया करते थे, ये इसका आंसर होगा। Doctor Abdul Kalam was elected the president of India in, वे भारत के राष्ट्रपति कब बने थे, 2002 ईस्वी में, 2002, ये हो गया। Doctor Abdul Kalam design a small dash for the Indian army, तो उन्होंने क्या डिजाइन किया था, हेलीकॉप्टर का डिजाइन किया था, ये हो गया। उसके बाद doctor Abdul Kalam started his career as a dash in 1960, तो साइंटिस्ट के रूप में अपना करियर का शुरुआत किए थे 1960 ईस्वी में। ये कंप्लीट हो गया। आगे क्वेश्चन देखते हैं। Question number three, fill in the blanks दिया हुआ है। तो यहाँ पे वैसे तो यहाँ भरा हुआ है, लेकिन हो सकता है कि आपको पता ना चले। Abdul Kalam's father was a boatman, उनके पिताजी एक बोटमैन थे। तो यहाँ पे ये बोटमैन फर्स्ट में हो जाएगा, यहाँ पे हम वन लगा देते हैं। और books were his best company, कुछ किताबें उनके सबसे अच्छे साथी थे, यहाँ पे टू लगा देते हैं, ये टू हो गया। उसके बाद doctor Kalam was the first scientist to be the president, पहले ऐसे वैज्ञानिक थे जो प्रेसिडेंट बने, तो यहाँ पे ये थ्री हो जाएगा, ये थ्री। उसके बाद doctor Abdul Kalam wanted to make India ये डेवलप्ड नेशन, फोर हो जाएगा यहाँ पे, ये हो गया फोर। और यहाँ पे doctor Kalam never owned a television, उनके पास कभी भी उनका अपना टेलीविज़न नहीं हुआ।
तो वे किताबें अक्सर पढ़ा करते थे, इसलिए उनके पास टेलीविज़न नहीं था। ये हो गया फाइव नंबर में, ये कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर फोर, जिसमें कि जैसे इंडिया का इंडियन हो गया, चाइना का चाइनीज हो गया, इस तरह से लिखना है। तो इसका आंसर आप लोगों को आगे मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें चूज करने के लिए कहा गया है इसमें से कौन सा ऑड है, जैसे रमेश, बुक, कैट, फ्लावर और ही। तो ये सारे जो है नेम है, लेकिन ही जो है वो प्रोनाउन है, ये नाउन है और ये प्रोनाउन है, इसीलिए ही जो है डिफर हो गया, वो आंसर हो जाएगा। इस तरह से इसका आंसर आपको आगे मिल जाएगा। और लास्ट में क्वेश्चन नंबर सिक्स में कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का नाम दिया हुआ है और वो किस तरह का इंस्ट्रूमेंट है, इस तरह से आपको छांटना है। जैसे स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट हो गया, इसमें से जो है वो इसके अंदर लिखना है। और आगे और भी दिया हुआ है, डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट का कैटेगरी दिया हुआ है, जैसे कि we blow जिसको फूक कर बजाया जाता है, इंस्ट्रूमेंट that we beat जिसको पीट कर बजाया जाता है डंडे वगैरह से, और instrument that we play with finger जिसको फिंगर से बजाया जाता है। तो इस तरह का कैटेगरी दिया हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को इन सारे क्वेश्चंस का आंसर बना के दिखा देता हूँ। ये है चैप्टर सेवन का question answer. What did Kalam do to support his family income? Kalam sold newspapers to support his family income. What was Kalam's dream to be? Kalam's dream was to be a fighter pilot. Why is Doctor Kalam called the Missile Man of India? Doctor Kalam is known as the Missile Man of India for his successful work on the development of Agni and Prithvi missiles. When did Doctor Kalam get the Bharat Ratna? Doctor Kalam got the Bharat Ratna in 1997. Who is known as the People's President? Doctor Kalam is known as the People President. Question number three, यहाँ पे जो भरने के लिए कहा गया था तो वो इसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर, जिसमें इंडियन, इंडिया से इंडियन बना हुआ था, चाइनी, चाइना से चाइनीज बना हुआ था, इस तरह का सारा आंसर दिया हुआ है यहाँ पे, डायरेक्ट आंसर है। आप क्वेश्चन अपने बुक से देखकर आंसर यहाँ से लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव जो ओड आउट करने के लिए कहा गया था तो यहाँ पे उसका आंसर दिया हुआ है। Question number six, instrument, musical instrument को अलग-अलग कैटेगरी में बांटने के लिए कहा गया था, तो यहाँ पे उसका आंसर दिया हुआ है। इस तरह से यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। इसी तरह से और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें हमारे चैनल को। और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।